जी हाँ दोस्तों, स्विट्ज़रलैंड के अंदर काफ़ी सारे ऐसे इंडियन रेस्टोरेंट्स हैं जिन रेस्टोरेंट्स में वैकेंसीज निकली हुए हैं और ये वैकेंसीज, ये जॉब आप लोगों को किस तरह से मिल सकती है, आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप। दोस्तों मेरा नाम है शहबाज अहमद और आप देख रहे हैं मेरे इस यूट्यूब चैनल up next jobs को। सो दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले ताकि आप लोगों को मेरी आने वाली नई नई इंटरेस्टिंग यूजफुल वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Then अगर कोई मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहता है तो मैंने अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक ऐड किया है। So you can check out my Instagram and if you like my videos, my pictures, my profile, so you can follow me on Instagram. So आज की जो वीडियो है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल साबित होने वाली है उन सभी लोगों के लिए जो लोग स्विट्ज़रलैंड जाना चाहते थे और वहां जाकर काफ़ी अच्छा पैसा अर्न करना चाहते थे। काफ़ी दिनों से वेट कर रहे थे कि हमें स्विट्ज़रलैंड के अंदर कोई जॉब मिल जाए और हम जो है कम एजुकेटेड है तो हम किस तरह से स्विट्ज़रलैंड जा सकते हैं। तो आज की वीडियो दोस्तों आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं जिन jobs के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ वो होटल एंड रेस्टोरेंट से रिलेटेड jobs है, यानी हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री से रिलेटेड jobs मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों स्विट्ज़रलैंड देखिए काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत कंट्री है। हमारे इंडिया की काफ़ी सारी ऐसी मूवीज़ है, बॉलीवुड की काफ़ी सारी मूवीज़ है देखिए जो ऑलरेडी स्विट्ज़रलैंड में शूट हो चुकी है। यहाँ पर जो करेंसी चलती है वो स्विस फ्रैंक करेंसी चलती है। यहाँ की जो कैपिटल सिटी है वो ज्यूरिख है। Then हमारे इंडिया से जो फ़्लाइट का डिस्टेंस है वो लगभग तीन से चार घंटे का है। Then अगर आप लोग इंडिया से स्विट्ज़रलैंड जाएंगे तो आप तीन से चार घंटे में स्विट्ज़रलैंड पहुँच सकते हैं। इंडिया से देखिए फ़्लाइट टिकट का खर्च होता है वो कितना होता है, अगर आप लोग एज ए टूरिस्ट स्विट्ज़रलैंड जा रहे हो तो आप लोग एक से दो महीना पहले स्विट्ज़रलैंड की फ़्लाइट बुक करते हैं तो ट्वेंटी टू से ट्वेंटी एट थाउजेंड के नियर अबाउट आपको स्विट्ज़रलैंड की फ़्लाइट मिल जाएगी। तो दोस्तों ये तो एक नॉर्मल सी इन्फॉर्मेशन होगी, बट जो आज का मेन टॉपिक है वो ये है कि आपको स्विट्ज़रलैंड के अंदर जॉब कैसे मिल सकती है। तो दोस्तों देखिए काफ़ी सारे स्विट्ज़रलैंड के अंदर इंडियन रेस्टोरेंट्स हैं और इन रेस्टोरेंट्स में आप लोगों को जॉब मिल सकती है। आपके पास काफ़ी ज़्यादा अच्छा चांस है। मैं यहाँ पर आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। देखिए ऑल अराउंड इन स्विट्ज़रलैंड यानी स्विट्ज़रलैंड के अंदर लगभग हज़ारों की क्वांटिटी में इंडियन रेस्टोरेंट्स हैं। इंडियन रेस्टोरेंट्स में मैंने देखिए मोस्टली देखा है, जब मैं दुबई में गया था एज ए टूरिस्ट, then मैं सऊदी अरबिया गया था और श्रीलंका गया था, काफ़ी और अलग अलग कंट्रीज़ में मैं देखिए ट्रैवल ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो मैंने वहाँ पर देखा है जब मैं देखिए कुछ भी खाने पीने के लिए जाता था इंडियन रेस्टोरेंट में, तो वहाँ पर जो क्रू मेंबर होता है, जो देखिए पूरा वहाँ का मतलब स्टाफ होता है वो इंडियन स्टाफ होता है। मैंने दुबई में एक इंडियन रेस्टोरेंट में खाना खाया था, तो वहाँ पर मैंने देखा कि जो देखिए पूरा क्रू था, पूरा इंडियन स्टाफ था उसमें, और वो एक केरला साइड से बिलोंग करते थे जिनका वो रेस्टोरेंट था। अगर आप भी इंडियन रेस्टोरेंट में या इंडियन होटल में जॉब करना चाहते हो तो कौन सी जॉब आप लोगों को मिल सकती है? दोस्तों देखिए इंडियन जो रेस्टोरेंट्स होते हैं, इंडियन होटल जो होते हैं, उनमें देखिए मोस्टली इंडियन जो डिशेज़ होती है वो बनती है। Then some dishes आप ले लीजिए कि जो स्विट्ज़रलैंड की फेमस होती है वो भी बनती है। तो एज ए शेफ़ आप लोगों को देखिए जॉब मिल सकती है स्विट्ज़रलैंड के अंदर इंडियन रेस्टोरेंट्स में। उसके बाद जो जॉब है देखिए कुक के लिए भी जॉब मिल सकती है। अगर किसी रेस्टोरेंट में आप जॉब कर रहे हैं, किसी होटल में जॉब कर रहे हैं, तो देखिए शेफ़ के साथ एक कुक को ज़रूर रखा जाता है। उसके बाद जो देखिए jobs होती है वो होती है किचन हेल्पर के लिए। किचन हेल्पर का क्या काम होता है? अगर देखिए किचन में शेफ़ काम कर रहा है, कुक काम कर रहा है, वो कोई डिश बना रहे हैं, तो उस डिश को बनाने में जो हेल्प करता है वो किचन हेल्पर ही करता है। यानी आप सब्जी को काट रहे हैं, आप चिकन को, मीट को काट रहे हैं, आप सॉसेज बना रहे हैं, इस तरह का देखिए जो काम होता है वो किचन हेल्पर का होता है। इवन क्लीनिंग भी समटाइम्स आपको करनी पड़ती है। सर्विस क्रू का जो काम होता है वो मिक्सचर काम होता है, यानी आपको ए टू जेड काम करना होता है रेस्टोरेंट के अंदर। You can take orders on cashier counter and आपको देखिए ऑर्डर्स भी लेने पड़ सकते हैं एज ए वेटर, आपको क्लीनिंग भी करनी पड़ सकती है, आपको शेफ़ के साथ में भी देखिए काम करना पड़ सकता है, कुक के साथ भी काम करना पड़ सकता है। तो जो काम होता है सर्विस क्रू मेंबर का वो पूरा ही देखिए मिक्सचर काम होता है, यानी आपको सभी काम करने होते हैं। बट यहाँ पर देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप लोग स्विट्ज़रलैंड में काम कर रहे हैं तो यहाँ पर देखिए और जो अलग-अलग पोस्ट है वो भी आपको मिल सकती हैं। जैसे वेटर की जो जॉब पोस्ट आपको सेपरेट मिल जाएगी, आपको क्लीनर की जॉब पोस्ट है वो सेपरेट मिल जाएगी, कैशियर की जॉब पोस्ट आपको इंडियन रेस्टोरेंट्स में मिल जाएगी। देन आपको जो है डिश वाशर की जॉब पोस्ट सेपरेट मिल जाएगी। डिश वाशर का जो काम होता है देखिए वो ये होता है कि आपको जो रेस्टोरेंट्स के अंदर देखिए सामान होता है, मतलब वो क्लीन करना होता है। यहाँ पर मैं आपको क्लियर लैंग्वेज में बता देता हूँ, आपको बर्तनों की सफाई करनी होती है, तो ये काम जो है डिश वाशर का होता है। काम देखिए नॉर्मल होता है, ये नहीं कि यहाँ पे कोई भारी काम है। जो क्लीनिंग के देखिए सामान होते हैं, चाहे प्लेट हो, चाहे कप्स हो, या फिर जो भगोने होते हैं वो भी देखिए आपको साफ़ करने होते हैं। बट ये आपको एक सेपरेट प्लेस पर खड़ा होना होता है, वॉशिंग एरिया में खड़े हैं, देन आपको क्लीनिंग करनी होती है जो भी सामान होता है। तो ये जो जॉब पोस्ट है गाइस आप लोगों को इंडियन रेस्टोरेंट्स में स्विट्ज़रलैंड के अंदर मिल सकती है। और देखिए और जो इंडियन होटल्स है उनमें भी काफ़ी सारी जॉब पोस्ट होती है, जैसे हाउस कीपिंग की भी जॉब पोस्ट आप लोगों को इंडियन होटल्स में मिल सकती है। अब अगर आप लोगों को इंडियन रेस्टोरेंट्स में जॉब मिल जाती है तो कितनी सैलरी आप लोगों को मिल सकती है? तो स्विट्ज़रलैंड के जो अंदर आपको सैलरी मिलेगी वो लगभग 4 से 5 लाख रुपए तक मिल सकती है।
जितनी भी मैंने आपको जॉब पोस्ट बताई है, इन सभी जॉब पोस्ट में आपको 4 से 5 लाख रुपए तक सैलरी मिल सकती है। अब यहाँ पर जो मेन क्वेश्चन है वो ये है कि हमें किस तरह से जॉब मिल सकती है इंडियन रेस्टोरेंट्स के अंदर और हमें क्या प्रोसेस फॉलो करना है कि हमें इंडियन रेस्टोरेंट में जॉब मिल जाए। सबसे पहले आप लोग अपना एक European format CV and cover letter prepare करना है और आपको दोस्तों करना है ऑनलाइन अप्लाई। अब ऑनलाइन किस तरह से अप्लाई करना है, किन किन रेस्टोरेंट्स में आप लोगों को जॉब मिल सकती है दोस्तों, चलिए मैं आपको अपने लैपटॉप पर ले जाकर सारी डिटेल ठीक से समझा देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, जैसे यहाँ पर ये एक रेस्टोरेंट है और इस रेस्टोरेंट का नाम है वुल्कान और ये जो रेस्टोरेंट है ये स्विट्ज़रलैंड की कैपिटल सिटी ज्यूरिख में है और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए ये रेस्टोरेंट है इंडियन रेस्टोरेंट है, काफ़ी अच्छा और खूबसूरत ये रेस्टोरेंट। इस रेस्टोरेंट में आपको देखिए किस तरह से जॉब के लिए अप्लाई करना है वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। तो इस रेस्टोरेंट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस ऑफिशियल वेबसाइट का जो लिंक है मैंने अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऐड कर दिया है, तो आपको जस्ट वहाँ पर क्लिक करना है और आप जो है इस रेस्टोरेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे और यहाँ पर आकर देखिए गाइस आप लोग काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। रेस्टोरेंट में किस तरह से हमें जॉब मिल सकती है, किस तरह से हमें जॉब के लिए अप्लाई करना है। तो यहाँ पर गाइस आप लोग को सबसे नीचे आना है। यहाँ पर देखिए आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट का, तो यहाँ पर आपको देखिए दो ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले आपको एक टेलीफोन नंबर मिलेगा, तो जो लोग देखिए ठीक ठाक इंग्लिश बोलते हैं या जो लोग देखिए नॉर्मल इंग्लिश भी बोलते हैं तो वो भी देखिए डायरेक्टली इनसे कॉल पर बात कर सकते हैं, क्योंकि ये इंडियन रेस्टोरेंट है तो देखिए मोस्टली जो कॉल आपकी रिसीव करेंगे वो इंडियन पीपल ही करेंगे। Then यहाँ पर इन्होंने देखिए अपनी ईमेल आईडी भी दी है, तो आपको सबसे पहले अपना एक European format CV and cover letter बनाना है और आपको इनकी ईमेल आईडी पर ठीक है सेंड करना है। तो ये दो तरीके हैं, जिन दोनों तरीकों को आप लोग यूज़ करेंगे तो आप इसी रेस्टोरेंट में जॉब के लिए देखिए बातचीत कर सकते हैं, जॉब के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। Then guys इसी तरह से देखिए काफ़ी सारे ऐसे रेस्टोरेंट्स हैं, काफ़ी सारे इंडियन रेस्टोरेंट्स हैं स्विट्ज़रलैंड के अंदर, जिन रेस्टोरेंट्स में आप लोगों को जॉब मिल सकती है। तो यहाँ पर देखिए मैं आप लोगों को थोड़ी सी लिस्ट और दिखा देता हूँ। देखिए इंडियन रेस्टोरेंट्स की लिस्ट है जो स्विट्ज़रलैंड के अंदर है। तो यहाँ पर देखिए आपको मैं लिस्ट दिखा देता हूँ, ये लिस्ट है, देखिए काफ़ी सारे रेस्टोरेंट्स जो है वो स्विट्ज़रलैंड के अंदर है। ये नहीं कि एक या दो रेस्टोरेंट है, बहुत सारे देखिए अच्छे और बड़े और खूबसूरत देखिए रेस्टोरेंट है जो स्विट्ज़रलैंड के अंदर। तो आप लोगों को सेम तरीका यूज़ करना है और यहाँ पर देखिए आप लोग काफ़ी रेस्टोरेंट्स मिल जाएंगे स्विट्ज़रलैंड के अंदर। तो आपको सभी रेस्टोरेंट में कांटेक्ट करना है, क्योंकि देखो भाई स्विट्ज़रलैंड के अंदर जो जॉब मिलना है थोड़ा डिफ़िकल्ट है, तो आपको देखो मेहनत करनी है और मेहनत आपको यही करनी है कि आपको जॉब के लिए कंटिन्यू अप्लाई करना है, एक जॉब में अप्लाई करके नहीं रुकना है, काफ़ी सारी jobs में आपको कंटिन्यू अप्लाई करना है, काफ़ी सारे होटल रेस्टोरेंट्स में आप लोगों को अप्लाई करना है, ऑनलाइन अप्लाई करना है और दोस्तों आप लोगों को देखिए जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया, देखिए कुछ रेस्टोरेंट्स है जो ज्यूरिख सिटी में है, यानी स्विट्ज़रलैंड की कैपिटल सिटी ज्यूरिख में ये रेस्टोरेंट्स है और काफ़ी बड़े रेस्टोरेंट्स है, इंडियन रेस्टोरेंट्स है।
तो आप लोगों को इन रेस्टोरेंट्स में देखिए क्या तो डायरेक्टली बात कर लेनी है, जैसे मैंने आपको बताया कि देखिए इनका कॉन्टैक्ट नंबर भी है। तो मोस्टली जो इंडियन रेस्टोरेंट्स में देखिए कॉल रिसीव करते हैं लोग तो इंडियन ही लोग करते हैं। अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है, ज़्यादा इंग्लिश नहीं आती है, तो आप नॉर्मली उनसे हिंदी में बात कर सकते हैं। बट आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में एक देखिए इंटरनेशनल कॉलिंग के लिए एक रिचार्ज करना पड़ेगा, रोमिंग रिचार्ज करना पड़ेगा, तभी आप उनसे डायरेक्टली कॉल पर बात कर सकते हैं। देन सेकंड चीज़ जो है मैंने आपको बताया कि उनकी ईमेल आईडी है, आप उनकी ईमेल आईडी पर जाकर अपने डॉक्यूमेंट्स सेंड कर दीजिए। तो ये दो तरीके हैं जिनकी मदद से दोस्तों आपको इंडियन रेस्टोरेंट्स में जॉब मिल सकती है। और देखिए जैसे मैंने आपको अपनी वीडियो के शुरू में बताया था कि जो चांसेस है वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं कि आपको जॉब मिल जाए, क्योंकि इंडियन रेस्टोरेंट्स में मैंने मोस्टली देखा है कि इंडियन स्टाफ ही काम करता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को चलिए मैं यहीं पर एंड करता हूँ। मैं आपसे मिलता हूँ अपनी एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर जितना ज़्यादा हो सके उतना करें। और चलिए आज की इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करता हूँ और आपसे मिलता हूँ अपनी एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ काफ़ी जल्द।